जी करता है करबला में जो गुजरा है कोई बताए, बहुत दिनों से नहीं है रोए कोई तो हमको रुलवाए। राबी ने छेड़ी है रिवायत, हर कोई ये सुनता जाए, गम से चाहे फटे कलेजा या आंखों में आंसू आए। प्यारे मोहम्मद इस दुनिया से जैसे ही पर्दा फरमाए, हजरत बीबी फातिमा ज़हरा और अली भी रह ना पाए, भाई को भी कब्र के अंदर जब सब वीर सुला कर आए कि हुसैन अकेले रह गए। दिल ना क्यों उनका घबराए कि हुसैन अकेले रह गए। नाना भाई अम्मा बाबा जब जब भी उनको याद आए, अक्सर जाके कब्र पे उनकी खूब से शक्कर अश्क बहाए। फिर कूफा के कलमा गोने कूफा में उनको बुलवाए, बेअत का मसला अटका था, जालिम थे कूफा में छाए। हजरत ने ये दिल में सोचा दीन पे कोई हर पे नया, इसीलिए भाई मुस्लिम को तेबा से कूफा भिजवाए। कूफा आकर हजरत मुस्लिम हाल यहाँ का बेहतर पाया जाए, हालात हैं बेहतर। खत को लिख कर उन्हें बुलाए, आ जाए हालात हैं बेहतर। खत लिखवा कर कूफा वाले बदल गए थे एकदम हाय, मुस्लिम पे वो जुल्म किया था। देख जिसे धरती थर्राए, घेर लिया उनको जालिम ने और उन पर तलवार चलाए। एक निहत्थे को वो जालिम कतरा कतरा खून बहा, दीन के दुश्मन थे वो जालिम। तीर भी वो उन पर बरसाए, वो सब थे तादाद में काफी और अकेले मुस्लिम हाय। तीर तबर की अलगारों को कब तक सहते सहना पाए, जख्मों से तन बदन छिदा था, छोड़ गए दुनिया को हाय, जख्मों से तन बदन छिदा था।
मुस्लिम के दो नन्हे बच्चे साथ में थे बाबा के आए, बाप की हालत देख के बच्चे दोनों काफी अश्क बहाए, अपनी जान बचाने को वो दोनों एक झाड़ी में आए, आंखों से आंसू जारी थे, लेकिन थे वो खुद को छुपाए। पेड़ की वो झाड़ी थी जिसके नीचे पानी बहता जाए, वो एक मीठी नहर थी जिसका पानी घर घर में काम आए। पानी भरने को एक औरत आई, अपना घड़ा उठाए, उसने देखा पानी के ऊपर दोनों बच्चों के हैं साए, उसने देखा पानी के ऊपर। झाड़ी से जब उन्हें निकाला, डर के मारे वो थर्राए, रोते थे वो दोनों बच्चे, हिचकी लेकर हाय हाय, चांद सा चेहरा देख के उनका उस औरत ने गले लगाया, आंसू पोंछे प्यार से उनके, सर पे उनके हाथ फिराए, किसके बेटे हो तुम दोनों, पूछा है उनको लिपटाए, मुस्लिम के हम दोनों बेटे हैं, ये वो दोनों बतलाए, तेरे खुदा के हम पोते हैं, और मदीना से हैं आए, बाबा हमको छोड़ गए हैं, जीने का अब नहीं उपाय, बाबा हमको छोड़ गए हैं। उस औरत ने दिया दिलासा, उसके घर वो दोनों आए, घर आकर उसने सब किस्सा घर की मालकन को बतलाया, सुनकर उन बच्चों की बातें आंसू थे आंखों में आ, दर्द के मारे दिल रोता था और कलेजा मोह को आए, प्यार से वो औरत थी उनको अपने सीने से चिपकाए, खाना भी उनको खिलवाया, फिर दोनों को दिया सुलाए, रात में उसका सोहर आया। घर अपने जो थके थका, सारा दिन वो रहा परेशान, उसने सारे हाल बताए, सारा दिन वो रहा परेशान। फौज का था वो एक सिपाही, बच्चे उसके हाथ न आए, ढूंढ रहा था यूं बच्चों को ताके कुछ इनाम पाए। डर से बीबी कुछ ना बोली, वो बच्चों को रही छुपा, सोच रही थी खाना खाकर जल्दी सोहर बाहर जाए। कूफा से दोनों बच्चों को फिर वो देगी दूर भगाए, लेकिन उनकी किस्मत में तो और ही कुछ लिखा था। हाय चौंक उठे वो दोनों बच्चे, ख्वाब में उनके बाबा आए, सारा बदन था उनका जख्मी, खून में थे वो खड़े नहाए, सारा बदन था उनका जख्मी। बाप को देखा इस हालत में तो वो बच्चे रह ना पाए, सिसकी उनकी रुक ना पाई, रो रो कर वो शोर मचाए। हारिस नाम था उस जालिम का, बच्चों को जा पकड़ा हाय, बाल पकड़ कर उनका खींचा और तमाचे उन्हें लगा। एक बेटा था हारिस का भी, वो बोला ये बीच में आए, बाबा इन पे रहम करो अब, बहुत सितम है इन पे ढाए। हारिस बोला चुप रह वरना तेरा भी सर ना उड़ जाए। वापस फिर भी वो लड़ बैठा ताकि उनकी जान बचाए, वापस फिर भी वो लड़ बैठा। गुस्से में आकर हारिस ने सर बेटे का आप उड़ा, बीबी और कनीज जो दौड़ी उन्हें भी मारा दिया मिटाए। अपने घर वालों का कातिल कैसे रहम वो उन पे खाए, उन दोनों मासूमों को भी खींच के फिर दरिया पे लाए, ताकि उनको जान से मारे, ताकि उनका खून बहाए। हारिस से वो दोनों बोले दरिया पे जब दोनों आए, क्या मिल जाएगा रे जाल में, हम दोनों को मारे मिटाए, लेकिन उसने मारा उनको और दरिया में लाश बहाए, लेकिन उसने मारा उनको। हजरत मुस्लिम की ये शहादत जब जब भी हमको याद आए, फट जाए धरती का कलेजा, दिल पारा पारा हो जाए।
और उनके बच्चों की शहादत। खून के आंसू हमें रुलाए, दूर वतन से उन लोगों ने अपनी अपनी जान गंवाए। जालिम और यजीदी पर क्यों मौलाना फटकार गिराए, कूफा के जाबिर कातिल पर तरस कभी भी उसे न आए, उनको दे रहमत भी सलामी। उन्होंने अपने लहू बहाए, जिन्होंने अपने सर देकर भी दीन नबी की शान बचाए, जिन्होंने अपने सर देकर भी। उधर जो मुस्लिम का खत पहुंचा, हजरत ने बिस्तर बंधवाए, अज में सफर था उन पे लाजिम, सफर अधूरा क्यों रह जाए। जैनब से बोले बे आकर, हम जाते हैं देश पर आए, चलना हो घर कूफा उसको, साथ हमारे वो भी आए, घर वालों को साथ में लेकर हम जाने का मन है बनाए, तन्हा रह जाएगी सुगरा, क्योंकि है बीमार वो हाय, भैया हम भी साथ चलेंगे। जैनब ने फरमान सुना, जाने से पहले वो अपने नाना की तुरबत पे आ, जाने से पहले वो अपने करके सलाम अकीदत बोले, नाना हम कूफा को जाए, लेने आए यहाँ इजाजत, आप दुआ रब से फरमा, चूम के कब्र नबी वहां से, अम्मा की वो कब्र पे आ, देकर उनकी कब्र को बोसा। आप जहरा से फरमाए, अम्मी हम जाते हैं कूफा, सर पे बारे अलम उठाए, कब्र मुबारक से ये सुनकर कैसे नाया बाजे आए, जाओ हाफिज खुदा तुम्हारा, मुश्किल कोई पेश न आए, कब्र हसन पे चलते चलते उससे भी मिलने को आए, कब्र हसन पे चलते चलते। भाई की तुरबत पे आके अश्क मोहब्बत खूब बहाए, हसन की तुरबत देख के आंसू कैसे ना गम से थर्राए, कैसे न अपने भाई पर वो अपना भाई प्यार लुटाए, अपने भाई की खातिर वो खूब दुआ रब से फरमाए करके फिर अब्बा का तसव्वुर हजरत अली की कब्र पे आया कर बोले प्यारे अब्बा हो जो इजाजत सफर को जा, जिन लोगों ने दगा किया था आपसे उनके घर हो आ, दीन की अजमत है खतरे में, कैसे ना हम उसे बचा, दीन की अजमत है खतरे में। अलकिस्सा उन सबसे मिलकर वापस जब वो घर को आए, हजरत बानो और जैनब को चलने को तैयार वो पाए, सुगरा थी बीमार मगर वो जाने को थी शोर मचाए, रो रो के कहती थी बाबा मुझको भी ले चलिए हाय, अपनी बेटी सुगरा को भी। शब्बीर मोहब्बत से समझा तुम तो हो बीमारी बेटी, कहाँ चलेंगे तुम्हें उठाए, हम जल्दी वापस आएंगे, या लेंगे तुमको बुलवा, जल्दी से हो जाओ अच्छी, तुम पे करम मौला फरमा, जल्दी से हो जाओ अच्छी। छोड़े हुसैन मदीने को अब मक्के में तशरीफ हिलाए, करके तवाफ़े काबा बोले या रब तेरे घर है यार, तेरा करम है हमेशा हमको, सीधी राहों पे ले जाए, मेरे खून का हर एक कतरा दीने मोहम्मद के काम आ, तेरी मर्जी जैसा रखे, तू ही मारे तू ही जिलाए, हर हालत में शुक्र है तेरा, उफ तक भी ना जवाब पे आए, मरते मरते भी ये मौला मुझसे ना सजदा छुट पाए, वक्ते न जा भी तेरा कलमा, मेरे होठों पे लहराए, वक्ते न जा भी तेरा कलमा। उमरा करके सारे हुसैन कूफा के रास्ते पे आए, पैगामे कुरान लिए वो आगे आगे कदम बढ़ाए, रास्ते में एक शख्स मिला तो आपने पूछा कहाँ से आए, बोला कूफे से आता हूँ, मुस्लिम का यो हाल बता, होठ लरसते देखा गम से, आंखों में आंसू थे आए, मुस्लिम और उनके बच्चों ने अपनी अपनी जान गवाए, जाम शहादत पी के उन्होंने जन्नत में घर अपना बसाए। कूफे वालों की गद्दारी मेरी तो ना समझ में आए, कूफे वालों की गद्दारी। ये सुनकर चश्मे सबीरी कैसे ना आंसू बरसाए, कैसे ना दिल फूट के रोए, कैसे ना बेचैनी छाए। उनका भाई गया है मारा और भतीजे भी काम आए, अच्छा ये आगाज नहीं था, दिल ये सोच के डूबा जाए। फिर अपने रिश्तेदारों से आप ये रो रो कर फरमाए, मौत के मुंह में हम जाते हैं, लौट के जो चाहे वो जाए। कुछ ये सुनकर लौट गए थे, कुछ ना फिर भी लौट के आए, बाकी जो रह गए थे बोले अल्लाह ताला साथ निभाए, बाकी जो रह गए थे बोले। जिक्रे खुदा में खोया खोया काफिला ये बढ़ता ही जाए, चलते चलते आखिर एक दिन वो अपनी मंजिल पे आए। कूफा जब वो काफिला पहुंचा, बंद सबके दरवाजे पाए, कूफा के गद्दार मुसलमान उनसे मिलने तक ना आए। फौजे यजीदी के कुछ फौजी करबो बला तक उनको लाए, बिल्कुल वो सुनसान जगह थी, खेमा आप जहां लगवाए, बेअत का परवाना लेकर उनकी खिदमत में वो आए। हुक्म यजीदी को हजरत ने मारे गुस्से के ठुकराए, हुक्म यजीदी को हजरत ने। इब्न जियाद कड़क कर बोला, हम हैं तुम्हें समझाने आए, हमसे बेअत कर लो वरना मुश्किल है कोई बच कर जाए। बोले हुसैन आजम उससे, चाहे तो कुछ भी हो जाए, हाथ नहीं हम सर दे देंगे, पसंद अगर चे तू फरमा, लड़ने तू आया है लेकिन हम तो नहीं है लड़ने आए, जा कह दे सरदार से अपने गद्दी छोड़े होश में आ, दीन इल्लल्लाह पे कब्जा कोई ना मरदूद जमा, जोर जबरदस्ती करके वो काहे अपनी जान गवा, जोर जबरदस्ती करके वो। खरी खरी ये बातें सुनकर सारे फौजी लौट के आए, दरिया को फिर खुला न छोड़ा, जाके पहरा वहां बिठाए, गर्मी का दिन प्यास के मारे सबके होश ठिकाने आए, होठे सूखे जबा है पानी पानी सब चिल्लाए, गोद का बच्चा प्यास के मारे तड़प रहा था, हाय हाय माँ का तन भी सूख चुका था, कैसे अपना दूध पिलाए नन्ही सी मासूम सकीना। बोली अब्बास से आए चाचा हम इतने प्यासे हैं, दम अंदर से बाहर आए चाचा हम इतने प्यासे हैं। वाली सकीना की ना हालत ये अब्बास से देखी जाए, आखिर लेकर एक मस्की जा दरिया पे वो भरने आए, भर के जब मस्की जा पलटे उन पे कयामत टूटी हाय, जालिम ने एक बाजू काटा, मस्की जा दूजे से उठाए, दूजा भी जब कट गए बाजू, दांतों तल मस्की जा दबाए, मस्की जे को तीर न फाड़ा, सारा पानी बह गया हाय, सीना फट गया बाजू कट गए, घोड़े से धरती पे आए, गमे था के बाली सकीना को पानी पिलवा ना पाए, गमे था के बाली सकीना। खेमे के अंदर असगर की हालत जब कुछ बिगड़ी है, गोद में लेकर वो असगर को सामने उन मरदूद के आए और सितमगर से बोले, पानी दो बच्चे को पिला, इसकी जान लबों पर आ गई, प्यासा ही ना ये मर जाए, और कहा असगर से अपने अपनी सूखी जुबां दिखाए, छोटा सा 6 माह का बच्चा कैसे सब कुछ कर दिखलाए, बाप की बातों को भी समझे, जैसा कह दे करके दिखाए, जालिम फौजे सामने समझा। बच्चे ने मोह में चढ़ा, जालिम फौजे सामने समझा। उनमें था हुरमला कमीना, उसने फौरन तीर चलाए, जो असगर के गले में आकर छिद गया था कुछ ऐसा हाय, खून का एक दरिया सा जिसने एक झटके में दिया बहाय। आखिर सिसकी ली बच्चे ने, खून से अपनी प्यास बुझाए, माँ की गोद हुई है सुनी, कैसे ना चीखे चिल्लाए, खून के आंसू रोक न पाया। बेटे को बाहों में दबाए, खेमे में कोहराम तहरसू, सबने आंसू खूब बहाए, कि इधर अब्बास कलासा, असगर को सब उधर उठा, एक इधर अब्बास कलासा। जब भाई बेटे का लाशा दफना कर खेमे में आए, कासिम को देखा गुस्से में, खिदमत में वो चचा किया, कदमों में सर रख कर बोले, रन की इजाजत अब दी जाए। कासिम को वो गले लगा कर पहले तो काफी समझाए, मरने की ना करो तमन्ना, भरी जवानी में तुम हाय। कासिम बोले महशर के दिन मुझ पे मेरा बाप तेरा, उनकी एक जाबाजी देखी तो उनको वो हरम मिला, अक्द किया पहले कुबरा से, फिर बोले अब शौक सजाए, अक्द किया पहले कुबरा से। हरम से निकला कासिम नौसा, अपने सर पे सेहरा सजाए, मांस दूध और मेहर मुअज्जल बीबी से उसने बख्शाए। सामने आके बोली सकीना, मुझको पानी दियो पिला, बे पानी के जुबा है सूखी, दिल अंदर में बैठा जाए, देकर उसे दिलासा कासिम। लश्कर का फिर से टकराए, ऐसा उन पे किया था हमला, कितने को तो मार गिरा, ऐसे जरी बहादुर थे वो।
बड़े पहलवा भी घबराए, अर्जक जैसे सहजोरों को मारा ऐसा खून नहाए, अर्जक जैसे सहजोरों को। हजरत कासिम लड़ते लड़ते दरिया के नजदीक जो आए, घेर के उस प्यासे को मारा। तीरों तबर से हाय हाय बेबा हो गई हाय कुबरा। मान दिया चूड़ी बढ़वा, जन्नत में जब पहुंचा नौसा, जन्नत उससे मिलने आए, जन्नत भी मीरास है उसकी। कोई क्या कब्जा करवाए, जन्नत के सरदार का बेटा ऊंचा दर्जा क्यों ना पाए। दीने नबी की खातिर उसने सर धड़ अपने है कटवाए, हूरो गिलमा और फरिश्ते क्यों ना उस पे बारी जाए, हूरो गिलमा और फरिश्ते। हाँ, जैनब के दो नन्हे बच्चे औन मोहम्मद जो कहलाए, मामू पे कुर्बा होने को दोनों बच्चे दौड़े आए, बोले इमाम अली उनसे, कहाँ हो तुम लड़ने को आए, छोटे छोटे बच्चे हो तुम, जाते हो क्यों जान गमाए। बोले शहादत की है तमन्ना, अब चाहे कुछ भी हो जाए, मारेंगे या मर जाएंगे, भागेंगे ना कभी भगाए। मौला अली के हम हैं नवासे, रन में ये जाकर बतलाए, मारा बहुत लईनों को भी, अपनी गर्दन भी कटवाए, मारा बहुत लईनों को भी। तीरों की बौछार वो बच्चे कब तक सहते सह ना पाए, ये 10-12 साल के बच्चे आखिर अपनी जान गवाए। जैनब ने कहकर भेजा था, जालिम को जो पुश्त दिखाए, दूध न बख्शेगी माँ तेरी, अगर जुरन से भाग के जाए, खाक पे दोनों पड़े हुए खून से लथपथ हाय हाय। जैनब के चेहरे पे लेकिन इतनी नानक रंग है छाए, कोई अपने लाल को रोए, कोई पछाड़े नीर बहाए। तू कैसी माँ है ये जैनब, सब्र वफा तूने दिखलाए तू कैसी माँ है ज़ैनब। बाकी थे कि हजरत अकबर खिदमत में सब वीर के आए, सब कुछ तो मिट गया है बाबा, अब क्या होगा जी कर हाय, सारे लोग गए हैं मारे, क्या कोई उम्मीद जगाए मेरे बदन पे अब तो बाबा, सारे बोझ सबनता जाए, बोले अली के राज दुलारे, बेटे तुम अब तैबा जाओ, उम्र 18 साल की बेटा, यूं ही ना मैदान में गवा, बहन मदीने में है तुम्हारी, उसका जाके ब्याह ही रचाओ, ये भी फर्ज है तुम पे अकबर, जाओ अपना फर्ज निभाओ, ये भी फर्ज है तुम पर अकबर। हाँ। जब उनसे ना मिली इजाजत वो अम्मा के पास में आए, प्यारे से बोले प्यारी अम्मा, दूध हमारा बक्सा जाए, हमसे अच्छे भाई चचा थे जिन्होंने अपने सर कटवाए, अच्छी तरह से देख लो मुझको, शायद अब ना हम मिल पाए। सुनकर बीबी बानो तो रोई पछाड़ी शोर मचाए, देख दुहाई नजफ की बोली, और जरा ज्यादा चिल्ला, भूखी प्यासी मैं रह लूंगी, मुश्किल इस पे कोई नया, छोड़ के मुझको जाम शहादत, क्यों पीने को जोर दिखा, छोड़ के मुझको जाम शहादत। सर रख के माँ के कदमों में हजरत अकबर ये फरमाए, हम सब हैं अल्लाह के आशिक, मरने से फिर क्यों घबराए, माँ की खिदमत में फूफी को और बहन को लेकर आए, सबसे खुशामद की अकबर ने, रन की इजाजत कोई दिलवाए, अपनी माँ के साथ वो अपने बाबा की खिदमत में आए, कदम मुबारक को फिर चूमा, फिर मिन्नत की अश्क बहाए, समझाने पर भी जब अकबर सीधी राहों पे ना आए, बोले हजरत इमाम अली जाए अब वो रन को जाए, बोले hadat imam ali. हाँ।
चाहते थे ना हुसैन हरगिज़ अकबर मेरा रन को जाए, बिल्कुल ये हम शकल नबी है, इस पे कोई हर्फ नया, इस चेहरे के सबब ही अब तक बेनाना के जी के दिखाए भी तो अब मिट जाएगा। अब जी कर क्या होगा हाय, माँ का दिल टुकड़े टुकड़े हो, आंखों के रास्ते बह जाए, एक पल को भी दर्द थमे ना, एक पल को भी चैन नया, बड़ी खुशामद और मन्नत से रन की इजाजत बोले पाए, अल्लाह अकबर के नारे से मैदान में घोड़े दौड़ाए, अल्लाह अकबर के नारे से। हाँ, आज मैं अकबर देख के सारे काफिर भागे, तुमको दबाए, एक झटके में उनको मारा, जो इनके रास्ते में आए लाशों से मैदान भर डाला। ऐसा जो हर आप दिखाए, बड़े बड़े सहजोर भी देखो, इनके आगे टिकना पाए, जो भी आया मध्य मुकाबिल उसको जहन्नम में पहुंचा। देखा जब ये हाल लई ने, तीर सितम इन पे बरसाए, पूरा बदन हुआ था छलनी, इतने तीर बदन पे खाए, सीने में एक तीर चुभा तो घोड़े पे ये रहना पाए, सीने में एक तीर चुभा तो घोड़े से गिरकर धरती पर हजरत अकबर जब के आए, हाथों से तलवार न छूटी, डर से कोई सट ना पाए, दरिया खून का बह निकला था, जमीन अपनी मांग सजाए, देख के खूनी नजारा, फलक न कैसे अस्क बहाए, हूरो गिलमा और फरिश्ते, देखे अपना जिगर दबाए, कूफा के जर्रे जर्रे ने अकबर पे है प्यार लुटाए, दूर खड़े हैं सारे काफिर, खौफ है उन पे अब तक छाए, जब उन सबको हुआ यकीन तो उनकी लाश को देखने आए, जब उन सबको हुआ यकीन तो तीर तबर तलवार लिए सब डरते डरते पास में आए, तो उनकी निकल चुकी थी, पड़ा था उनका लाशा हाय, गुस्से में वो भरे हुए थे। लाशा पर भी बार चलाए, घोड़े लेकर भी कुछ आए और उन पे घोड़े दौड़ाए, घोड़े से लाशे को कुचला, लाश पे गुस्सा खूब दिखाए, डर से भागे थे जिंदे के। मुर्दे पर हैं रोब जमाए, हरम के अंदर और खेमे में मातम ही मातम थी छाए, कोई अपना सीना पीटे, कोई सिसके अश्क बहाए, कोई अपना सीना पीटे। जब हम सकले पैगंबर भी रन के मैदान में काम आए, यानी शहादत पाकर वो भी जन्नत में ही प्यास बुझाए। कड़ियल सा एक जवान कोई जिसके घर का मारा जाए, कैसे ना वो रंजो अलम से पागल के जैसा हो जाए। जीने में कुछ मजा नहीं था, जीते जी मर कर दिखलाए, छोड़ गए थे साथ यहाँ तो हर एक अपने और पराए। गोदी का बच्चा भी छूटा और जवाब भी हाथ छुड़ाए, भाई भतीजे नन्हे भांजे कोई भी रहने ना पाए, भाई भतीजे नन्हे भांजे। जब सब वीर हुए थे तन्हा, दुलदुल को अपने लाए, अब रन में जाएंगे खुद भी, चाहे अब कुछ भी हो जाए। खेमे से जैसे ही निकले सबसे इजाजत लेकर हाय, इतने में एक कासिद आकर बेटी का खत उन्हें थमा, एक एक जुमले को पढ़ पढ़ कर आंसू उनके रुक ना पाए। लिखा था अब आओ अब्बा, बाजी की बारात सजाए, कासिम भाई से कह देना अच्छा सारा जोड़ा लाए, आपकी सुगरा ठीक है बिल्कुल, कमजोरी ना जरा सताए, आपकी सुगरा ठीक है बिल्कुल। रन में जाने से कुछ पहले वो बेटी को खत भिजवाए, अल्लाह तुमको रखे सलामत, रंजो अलम न तुम्हें सताए, कूफा में हम लुट गए बेटी, कोई ना जिंदा बच पाए, बाजी तेरी हो गई बेबा। खुल्द बरी कासिम ने बसाए, असगर ने भी साथ छोड़ा, अब तू झूला किसे झुला, तेरे भाई जान वो अकबर। रन में जाकर लौट न पाए, और मेरे अब्बास ने जाकर नहर पे है बाजू कटवाए, जैनब के दोनों बच्चों ने जान लुटा दी खून बहाए, जैनब के दोनों बच्चों ने। हाल यहाँ का बुरा है बेटी, क्या क्या हम तुमको बतलाएं, हमको भी अब दे दो इजाजत ताकि हम मैदान को जाएं। लिख कर खत में हाल ये सारा, कासिद को खत दिया थमा, और बोले जाकर सुगरा को अच्छे से देना समझा, जाता हूँ अब रन को भैया, गम है खाली हाथ चला, लूट लिया कूफा वालों ने, तुमको कुछ भी देना पाए। कासिद भी ये सुन के रोया, उसके आंसू रुक ना पाए, कासिद के जाते ही फौरन वो मैदान जंग में आए, कासिद के जाते ही फौरन। पहुंचे कतले गाहे में जब के वो अपना घोड़ा दौड़ाए, फौज यजीदी से फरमाया, जिसको लड़ना है वो आए, मैं हूँ नवासा प्यारे नबी का, काफिर भी ये सुनता जाए, और अली का मैं हूँ बेटा, सोच के कोई भी टकराए, उकबा भी चौपट हो जाए, दुनिया में भी चैन न पाए, जो मुझसे आएगा लड़ने सीधा वो दोज़ख में जाए, लेकिन वो थे जालिम जाबिर, कहना उनका मान न पाए, दूर से ही कूफा वालों ने तीर सितम उन पे बरसा, दूर से ही कूफा वालों ने। तीरों की परवाह न की, कुछ घोड़े को उन पे दौड़ाए, 2950 काफिर को आप जहन्नम में पहुंचाए। फिर आई आवाज फलक से, अब लो अपने हाथ उठाए, बचपन में जो किया है वादा वो वादा तो अब निभ जा, हुक्म रब्बी के फिर आगे। सर अपना सब वीर झुकाए, फिर अपने जिस्म अकदस पर लाखों जख्म उन्होंने खाए, घोड़े से गिर पड़े जमी पर। जख्मों की जब ताब न ला, दुलदुल भी ना संभल सका फिर। गिर के छटपट करता जा, दुलदुल भी ना संभल सका फिर। हाथों में फिर खंजर लेकर सिमर लईना कैसे आए, आप नमाज की हालत में थे। जालिम ने यूं मुंह के पास चढ़ बैठा सीने के ऊपर, और छुरी भी दिया चला, कटने को सर कटा था लेकिन जुमले जो थे जुबा पे आए, सुबहाना रब्बे aalha. घोड़े से भी छूट न पाए, अपना सर देकर हजरत ने है दीने इस्लाम बचाए, उनका ये एहसान है सैफी। आज मुसलमान हम कहला, जिक्र शहादत sanjo ने। सोने के मेहर काट करा, जिक्र शहादत sanjo ने, जिक्र शहादत ए sanjo ने। सोने के मेहर काट कराए, सोने के मेहर काट कराए। सुनो मोमिनो ध्यान लगाए, सोने के मेहर काट कराए। हाँ।